हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा सैमसंग गैलेक्सी M34 के बारे में। तो सैमसंग ने अपने ए सीरीज़ के अंदर A34 और A54 को तो अनाउंस कर दिया, लेकिन अभी तक सैमसंग अपने एम सीरीज़ के अंदर कोई अच्छा स्मार्टफोन लॉन्च नहीं किया है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सैमसंग गैलेक्सी M34 के बारे में बताऊंगा कि इस स्मार्टफोन में सैमसंग हमें क्या-क्या स्पेस प्रोवाइड करेगा और क्या ये स्मार्टफोन अंडर 20 के एक सैमसंग का अच्छा खासा स्मार्टफोन बन पाएगा। क्योंकि हमेशा से सैमसंग का जो M30 series रहा है ये काफ़ी अच्छा सीरीज़ था। लोग सैमसंग के M30 series को बहुत पहले से पसंद करते हुए आ रहे हैं, क्योंकि सैमसंग का जो M30 था, सैमसंग का जो M30s था, M31 हो गया, M31s हो गया, M30, M32, ये काफ़ी कमाल के स्मार्टफोन थे और आज भी लोग इन स्मार्टफोन को यूज़ कर रहे हैं और डेफिनेटली वेट कर रहे हैं कब सैमसंग अपना M34 launch करेगा और कब हम लोग सैमसंग के M34 में अपग्रेड करेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सभी कुछ बताऊंगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए डेली नए नए वीडियोस लाता रहता हूं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जब मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए। आपके जो भी सवाल है आप मुझसे वहाँ भी पूछिएगा, मैं आप लोगों को रिप्लाई करूँगा। बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी M34 क्या इस स्मार्टफोन में हमें सैमसंग प्रोवाइड करेगा। तो आज के टाइम में सैमसंग का जो ए सीरीज है वो काफ़ी महंगा हो गया है और कहीं ना कहीं आपको बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार में सैमसंग का कोई अच्छा स्मार्टफोन देखने को नहीं मिलता है। तो कहीं ना कहीं इस गैप को फिल करने के लिए सैमसंग दो स्मार्टफोन्स को लॉन्च करेगा। पहला होगा सैमसंग का M34 और दूसरा स्मार्टफोन होगा सैमसंग का M54। हालांकि सैमसंग गैलेक्सी M54 को तो अलग अलग कंट्रीज़ में लॉन्च कर दिया गया है और अभी तक ये बस ग्लोबली अनाउंस हुआ है, लेकिन कुछ कंट्रीज़ में जिस तरह से इसराइल हो गया, यहाँ पर यह स्मार्टफोन मिलना स्टार्ट हो गया है, तो आप लोग उसके लिए भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा M34 के बारे में। तो सैमसंग गैलेक्सी M34 में सैमसंग इस्तेमाल करेगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080, सेम यही प्रोसेसर सैमसंग ने इस्तेमाल किया सैमसंग गैलेक्सी A34 में। तो सैमसंग गैलेक्सी M34 में आप लोगों को मिलेगा मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080 वाला प्रोसेसर। यहाँ पर आप लोगों को 6.5 इंचेस का एक 1080p super AMOLED display देखने को मिलेगा, जिसमें आप लोगों को 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा का सेटअप होगा, जो प्राइमरी कैमरा है वो होगा 64 मेगापिक्सल का और सेल्फी के लिए आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलने वाला है। छः हज़ार मिली एम्पियर की बैटरी होगा, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी ज़बरदस्त होगा। और चार जी बी, छः जी बी और आठ जी बी का आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिलेगा। बताया जा रहा है कि चार जी बी, चौंसठ जी बी, छः जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी और आठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोगों को एंड्रॉइड का 13 मिलेगा और सैमसंग का वन you आई 5.1 देखने को मिलने वाला है। लेकिन इस स्मार्टफोन में आप लोगों को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का स्कैनर देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं सैमसंग को भी अब अपने एम सीरीज के स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का स्कैनर दे देना चाहिए, क्योंकि देखिए M54 जो आ रहा है उसमें भी सैमसंग आप लोगों को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का स्कैनर देगा और सैमसंग गैलेक्सी M की जो प्राइसिंग है वो अराउंड बत्तीस से तैंतीस हज़ार के आसपास रहने वाला है। तो बत्तीस तैंतीस हज़ार के स्मार्टफोन में हमें मिल रहा है साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का स्कैनर। या अगर बात करते हैं एम थर्टी फोर की तो इसकी प्राइसिंग अराउंड बीस हज़ार के आसपास रहेगा। तो बीस हज़ार में ठीक है, साइड माउंटेड कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एटलीस्ट एम फिफ्टी फोर में और आने वाले जो एम सीरीज के अच्छे स्मार्टफोन रहेंगे उनमें at least in display fingerprint का स्कैनर सैमसंग को आप देना चाहिए। अब देखते हैं कि सैमसंग अपने एम सीरीज के साथ क्या कमाल कर पाता है, क्योंकि सैमसंग का ए सीरीज के लिए लोग बहुत दिनों से इंतजार तो कर रहे थे, लेकिन जिस प्राइस सेगमेंट में सैमसंग अपने ए सीरीज के स्मार्टफोन्स को लॉन्च किया, लोग कहीं ना कहीं निराश है और लोग उन स्मार्टफोन को परचेस नहीं कर रहे हैं। तो क्या देखते हैं कि सैमसंग अपने एम सीरीज के साथ जो सैमसंग के बायर्स है उनको क्या खुश कर पाएगा। जो भी होगा मैं आप लोगों को चैनल में अपडेट देता रहूँगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लीजिए। आपके जो भी सवाल है आप मुझसे वहाँ भी पूछिएगा, मैं आप लोगों को रिप्लाई करूँगा। Thank you so much.